अपता हुजाए एक बहुत अच्छी आउसअज अपने हुश्टा हम स्वेंपरागि हैं उशका नाम है नमक। बहुत अच्छी अउशड है। यह नमक क्या काम में आता है। जिसको भी ब्लड प्रेशर कम हो गया हो। लो भीपी, उसकी सबसे अच्छी आउशद है नमक, क्या करना है इसको ? पाणी में मिलाए पीना, जिनको भी लो ब्रेट प्रेशर की शिकायत है, उनको नमक पाणी में मिलाके पीना सबसे अच्छी आउशद। कितना नमक और कितना पानी एक किlaas पानी में आधा चमज नमक मिला सकते हैं या आधे चमज से थोड़ा कम अगर नियमित रूप से पिएंगे तो लो बल्ट प्रेशर की बीमारी बिलकुल ठीक करों। और यही नमक हाई बल्ट प्रेशर को भी ठीक करता है। लेकिन वो कैसे ठीक करता है हाई ब्रेट प्रेशर की जिनको बीमारी है उनको नमक मिलाके पानी में इस्नान करना पाना से नमक पानी से इस्नान करना है हाई बीपी जिनको है उनको नमक पानी पीना है हाई बीपी जिनको है उनको नमक पानी से इस्नान करें एक बाल्टी पान आपको हाई ब्रड प्रेशर 15-20 इनमक पानी से इसनान करें लीजिए और कभी पी सावुन मत लगाई है तो आपको थो सबसे अच्छा जो नमक आता है वो सेधा नमक सबसे अच्छा दूसरे नमबर पर जो नमक आता है काला नमक और तीसरे नमक पर नमक आता है वो क्रिस्टल फॉर्म का नमक पाउडर नहीं है वो जो छोटे छोटे डेले में आता है न क्रिस्टल वो नमक यह जो पाउडर वाला नमक आजकल बाजार में आ रहा है आयो डी नियुक यह तो बहुत ही खतरना की सरकार यह जबरजस्ति सब को खिला रहे हैं हमने इसके खिलाफ मुकतमा किया हुआ है बार reliable वारह सरकार के विरुद्ध हमने Supreme Court में Sunday ietti जबर शती सबको AODIN युक्त नमक खिला रहे हैं आप कोई भी उधाएं उधाइब इसको कारण उसका क्या इन सभी देशों में आयोडीन युक्त नमक खाने से एक गंभीर बीमारी आई जिसका नाम है नपुन सकता इंपोटेंस तो वहां के तैक्यानिकों ने रिसर्च करके रिपोट दिया कि इंपोटेंसी का नकुन सकता का सबसे बड़ा कारण है आयोडीन युक्त नमक तो अमेरिका में जर्बनी में जपान में सभी देशों में यह बैंद कर दिया गया फिर वहां का यह नमक भारत आगया और भारत में सबकों जबर्जस्ति खि तो हमने एक दिन उसको पूछ लिया कि भाई तुम यह जबर्जस्ति क्यों खिला रहे हूं सबको आयोडीन युक्त नमक तो उसमें गा राजी भाई बात ऐसी है कि हमारी भारत सरकार का फैमली प्लैनिंग पेल हो गया और जन संख्या बहुत बढ़ गया तो हम सबको जबर प्रजस्ति आयोडीन युक्त नमक खिलाए चार-पास साल में नकूल सकता आजाएगी तो बच्चे पैदा होना अपने आप कम हो जाएगे तो भारत की समस्या का परियार समानान हो जाएगे ऐसी हराम थूर सरकार हो इसलिए मेरी आपको छोती सी मिनिंति है कि आप यह आयो इसलिए उसको धोकर और कूट कर पीसकर पाउडर बनाके उसको उप्योग में लाइए बाजार से पैकेट में बंद जिस पर लिखा हुआ है आयोडाइज्ड वो कभी मत लए और मैं आपको एक माहिती देता हूं कि आप बोलेंगे कि घेंगा रोग हो जाएगा ग्वाइट सब्सक्राद आयोडीन की जरूरत जितनी हमारेर वह इंतनी आयोडीन सब्सक्राण ऑडिन の हरहे पत्ये की सब्सक्राइब हो जरोदीक्व में अयोडीन सब्सक्राइब 10 थेसे सब्सक्राइब Luby Możli concurrent आपक का दो इसलिए जीवन में जो भी हम बोजन कर रहे हैं, ज्यादातर भोजपदांखों में आयोबीन है, फिर बाहर से आयोबीन देने की कोई गरज और जरूरत नहीं है, ये जबरजस्ती सरकार ने अभ्यान चला रखा, और इस अभ्यान के पीछे दो उत्येश है, एक तो भारत में और फोर को भड़े ने पर लोग में पुन सकता लाने, थाकि ही लोग संह्या कंभ और दूसरा उत्य। यह कि पंद्रे पैसे कि लोगगी में नमक को साथ रूपए कि खिलीं दिख्वा लेकिं उसको चान्य-पैस कि नहीं लेकर ले हैं, श्यादा बतुत नहीं और आपकी ज निकलती है सभी में आयोनिइन हैं जमीन के नीचे सप्जी निकलती यही होता ही नहीं है श्वाल शच्रा skippingzig को को ज़ुरदगर लेकिन अग्डर आप अपनी जीवन को सुवशित रखना चाहते हैं तो न हम स्क पाषिए साधा नमक लाइए वही खिलाएए और अगर आप जानवरों को पालते हैं जैसे मशी है दूद के लिए गाये हैं उसको भी कभी आयोडीन युक नमक मत खिलाएए जानवरों पता तकी क्या रही है बहुत सारे शेतकरी मुझे शिकायत करते हैं कि उनकी गाये और भैस को इसलिए आप इसको ना खाएं तो अच्छा तो नमक कौन सा खाएंगे तल से तै कर लीजे वो सेदा नमक सब जगे मिलता थोड़ा महगा आता है और एक नमक आता पाकिस्तानी नमक नाम से मिलता है लाहरी नमक के नाम से मिलता है वो भी अच्छा है नहीं तो वो क्रिस्टल फónका देले वाला नमख वो सब आल में पलता है वो लाइए उसी सायुक्षप … काल नमख — काला नमख बहुत अच्छा होए हुए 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 हुए… संचर नमक जिसको कहते हैं वोई काला नमक है संचर नमक उसको बराठी में कहते हैं काला नमक इंदी में